नमस्कार दोस्तों, India Strikes चैनल पर आपका स्वागत है। तो पिछले काफी लंबे समय से मिडल ईस्ट की जो परिस्थितियां हैं वो काफी ही क्रिटिकल हैं, लेकिन रिसेंटली जो Ismail Haniyeh का assassination हुआ उसके बाद से वहां का जो टेम्परेचर है मिडिल ईस्ट का वो एकदम से स्पाइक हो गया है, एकदम से ऊपर चला गया है। Ismail Haniyeh के assassination के बाद से तुरंत ही आयतुल्लाह खुमैनी, जो कि ईरान का सुप्रीम लीडर है, उसने इसराइल को यह धमकी दी कि वे लोग इस कुकृत्य का हर्जाना भुगतेंगे। साथ ही में इसराइल के उत्तर जो हिजबुल्लाह पिछले काफी लंबे समय से इसराइल के ऊपर हमला कर रहा है, उनका जो लीडर है हसन नसरल्लाह, उसने भी एक स्टेटमेंट जारी करते हुए इसराइल को धमकी दी। अब ये चीजें पिछले दो तीन दिन से चल रही हैं, लेकिन उसके ऊपर कोई भी प्रतिक्रिया तुरंत ही देना, कोई भी नी जर्क रिएक्शन देना हमको उचित नहीं लगा। तो उसी के चलते हम लोगों ने थोड़ा बहुत धैर्य रखा और वहां पर जो परिस्थितियां डेवलप हो रही हैं, जिस तरह से गतिविधियां हो रही हैं ईरान में, लेबनान में, इसराइल में और यूएस के द्वारा, उनके ऊपर हम लोग कॉन्स्टेंटली नजर बनाए हुए थे। उसी के ऊपर से हम लोग ये पर्टिकुलर एनालिसिस लेकर आए हैं आपके सामने कि अब जो मिडिल ईस्ट में होने जा रहा है वो किस तरह का माहौल पूरी दुनिया के लिए क्रिएट कर सकता है। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको ऐसी खबरें, ऐसे एनालिसिस मिलते रहे। तो आइए शुरू करते हैं। तो जैसे ही Ismail Haniyeh का assassination हुआ, उसके ही तुरंत ही बाद से ईरान से और लेबनान से, हिजबुल्लाह से कई सारे स्टेटमेंट्स आना शुरू हो गए और उसमें भी खास करके आयतुल्लाह खुमैनी और हसन नसरल्लाह ने ये स्टेटमेंट देते हुए कहा कि इसराइल इस कुकृत्य का हर्जाना भुगतेगा। उसके लिए वे लोग इसराइल के ऊपर एक बहुत ही मैसिव अटैक लॉन्च करने की बात भी कर रहे थे। अब उसके अंतर्गत जो गतिविधियां हो रही हैं उसको समझने से पहले हम लोग चलेंगे कुछ महीनों के पहले, तकरीबन आठ महीनों के पहले, जब Operation True Promise किया गया था ईरान के द्वारा, जब ईरान में से तीन सौ से ज्यादा एरियल प्रोजेक्टाइल जिसमें रॉकेट्स, मिसाइल्स और ड्रोन्स भी फायर किए गए, उस समय क्या हुआ था, उन परिस्थितियों के ऊपर एक नजर डालेंगे। तो जब Operation True Promise हुआ तकरीबन आठ महीनों पहले, जब ईरान के प्रेसिडेंट इब्राहिम राइसी हुआ करते थे, जो उस समय जिंदा थे, उस समय हयात थे, उस समय ईरान ने इसराइल के ऊपर तीन सौ से ज्यादा रॉकेट्स, मिसाइल्स और ड्रोन्स के द्वारा हमला किया था। उन सब में से मेजर प्रोजेक्टाइल्स को बीच रास्ते में ही मार गिराया गया था यूएसए के द्वारा और इसराइल के द्वारा। तो उसी के चलते इसराइल में बहुत ही कम प्रोजेक्टाइल्स ऐसे थे, बहुत ही कम मिसाइल्स ऐसी थी जो गिरी थी और उसके चलते बहुत ही छोटा मोटा सा नुकसान यहां वहां पर हुआ था। उसके सामने इसराइल ने कोई भी रिटेलिएटरी अटैक नहीं किया था। अब उस पर्टिकुलर समय जो मिसाइल्स, रॉकेट्स और ड्रोन्स फायर किए गए थे उसकी संख्या ईरान से तीन सौ के करीब थी। उसी के सामने यूएसए और इसराइल दोनों में से कोई भी ऑफेंसिव मोड में नहीं था।
दोनों ही डिफेंसिव मोड में थे, दोनों ही जो भी मिसाइल्स, ड्रोन्स वगैरह फायर किए गए थे, उनको रोकने के लिए ही बस वहाँ पर एक स्ट्रेटजी बनाकर बैठे हुए थे। उसको रोकने में वो काफ़ी हद तक कामयाब भी हुए थे। लेकिन अगर बात करें हाल की परिस्थितियों की तो पिछले दो तीन दिनों से मिडिल ईस्ट में यूएसए के द्वारा, ईरान के द्वारा दोनों ही साइड से कुछ इस प्रकार के मूवमेंट्स हो रही हैं, गतिविधियाँ हो रही हैं, जो काफ़ी ही कंसर्निंग है और वो खास करके यूएस की साइड से डिफेंसिव जरा भी नहीं लग रही। वो लोग शुरुआत से ये बयान दे रहे हैं कि वो लोग इसराइल को प्रोटेक्ट करने के लिए, यूएसए इसराइल को प्रोटेक्ट करने के लिए जो कुछ भी करना पड़ेगा वो सब करेंगे। तो उसी के चलते वो लोग एक डिफेंसिव स्टैंड ऑलरेडी उनके पास रेडी है, एक डिफेंसिव गार्ड, एक प्रोटेक्टिव सर्कल उनके पास ऑलरेडी रेडी है, जहाँ पर उन्होंने इराक में कुछ इंस्टॉलेशंस किए हैं, जॉर्डन में कुछ इंस्टॉलेशंस हैं, साथ ही में कतार में भी उनकी प्रेजेंस है। लेकिन उसके अलावा यूएसए ने कई सारे ऐसे अपने वेपन सिस्टम्स हैं और अपने कई सारे ऐसे हैवी वेट जहाज़ हैं जो इस पूरे थिएटर में, मिडिल ईस्ट के थिएटर में उतार दिए हैं। सबसे पहले अगर इसराइल की बात करें तो वो काफ़ी क्लियर है। वे लोग हाल में हिजबुल्लाह के ऊपर अटैक कर रहे हैं लेबनान में, और उन लोगों के पूरे तंत्र को ध्वस्त करने में इसराइल लगा हुआ है। आज भी हिजबुल्लाह से कॉन्स्टेंटली रॉकेट्स फायर हो रहे हैं जो पिछले काफ़ी सारे महीनों से हो रहे थे, और वहाँ का जो इसराइल का आयरन डोम सिस्टम है वो उसको इसराइल को प्रोटेक्ट करने में काफ़ी हद तक कामयाब भी हो रहा है। लेकिन अगर बात करें इसके साथ ही में यूएसए की, तो यूएसए इस बार डिफेंसिव मोड में ना होकर ऑफेंसिव मोड में हो, इस प्रकार का मालूम पड़ रहा है। अब ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, तो इसके पीछे के जो रीजंस हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं कि जहाँ पर एक तरफ़ ऑलरेडी यूएसए ने अपनी जो एक नेवल फ्लीट है इंक्लूडिंग aircraft कैरियर और उसका जो पूरा स्ट्राइक ग्रुप है वो मेडिटेरेनियन सी में लगा दिया है, यानी कि इसराइल के वेस्ट साइड पर। वहीं पर दूसरी तरफ़ थियोडोर रूजवेल्ट aircraft कैरियर और उसके साथ में उसका जो स्ट्राइक ग्रुप है वो स्ट्रेट ऑफ़ हॉर्मुज से कुछ ही किलोमीटर की दूरी पर है, यानी कि ईरान से ठीक नीचे की तरफ़ वो हाल में बैठा हुआ है। अब ये जो पर्टिकुलर aircraft कैरियर है थियोडोर रूजवेल्ट, वो न्यूक्लियर केपेबल है, यानी कि वो न्यूक्लियर वेपन्स ले जा सकता है, अपने साथ रख सकता है और अपने में से फायर भी कर सकता है। तो वो एक जहाज़ और उसका पूरा स्ट्राइक ग्रुप ईरान के ठीक नीचे बैठा हुआ है, स्ट्रेट ऑफ़ हॉर्मुज से कुछ ही किलोमीटर की दूरी पर। दूसरी तरफ़ कई सारी ऐसी तस्वीरें निकल कर आ रही हैं कि मिडल ईस्ट में से यूएस एयरफोर्स के B2 Stealth Bombers जो फिर से एक बार न्यूक्लियर कैपेबिलिटी रखते हैं, वे लोग वहाँ से टेक ऑफ़ करते हुए और आसमान में उड़ते हुए दिखाई पड़े हैं। तो उसी के चलते ये जो पूरा वहाँ का मिडिल ईस्ट का माहौल है और उसमें यूएसए का जो स्टांस है वो क्लियर कर देता है कि यूएस इस बार डिफेंसिव मोड में ना होकर एक अग्रेसिव स्ट्रेटेजी अपना रहा है और ईरान को वो सभी जगहों से घेर कर बैठा हुआ। साथ ही में कल एक यूएस ऑफिशियल का भी बयान आया कि यूएसए ने अपने 4000 मरीन्स और सेलर्स मिडल ईस्ट की ओर रवाना कर दिए हैं। तो इसी के चलते यूएस अपनी स्ट्रेटेजी में ये क्लियर है कि वो इस बार डिफेंसिव मोड में ना होकर ऑफेंसिव मोड में है। अगर ईरान कोई भी गलती करता है तो इसराइल और उससे भी ज़्यादा यूएसए ईरान को तबाह करने के लिए तैयार है। तो ये थी एक साइड की बात जहाँ पर हम लोगों ने देखा कि इसराइल और यूएस हाल में किस तरह से मिडल ईस्ट में गतिविधियाँ कर रहे हैं। दूसरी तरफ़ अगर बात करें ईरान की तो ईरान से जैसे Operation True Promise के पहले एक प्रोपोगेंडा वीडियो आया था, उसी तरह से रिसेंटली दो से तीन अलग अलग प्रोपोगेंडा वीडियोस निकले हैं, जिसमें ईरान ये बताने की कोशिश कर रहा है कि उसके पास एक बहुत ही बड़ा असला तैयार है, एक पूरा वेपन सिस्टम तैयार है, जिसमें एक वीडियो में ये भी बताया जा रहा है कि वे लोग अपने जो मिसाइल्स और ड्रोन्स हैं, उनको इसराइल के एक जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है, उसके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी रखे हुए हैं। उसका सिमुलेशन वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है और वो भी शेयर कर दिया है उन लोगों ने। दूसरी तरफ़ से एक ऐसा भी वीडियो आया है जिसमें ईरान के बोट्स दिखाई दे रहे हैं, कुछ इस प्रकार के बोट्स जो कि मॉडिफाइड किए गए हैं, जिसमें से swarm drones को समंदर में से लॉन्च किया जा सकता है। अब बात ये चल रही है कि इस प्रकार के जो बोट्स हैं, वो बहुत ही बड़ी मात्रा में ईरान ने ऑलरेडी रेडी कर दिए हैं और वे इसराइल के ऊपर हमला करने के लिए तैयार है। तो हो सकता है कि अगर ये युद्ध छिड़े तो जिस प्रकार से रिपोर्ट बता रहे हैं, ईरान इन बोट्स का यूज़ करके swarm drones को इसराइल के ऊपर हमला करने के लिए उपयोग में ले सकता है। इसके अलावा कुछ और भी फुटेजेस आ रही हैं जिसमें एक एक्चुअल फुटेज है। ये जो अभी तक दो फुटेजेस की हमने बात की, वो सिमुलेशन वीडियोस हैं। तीसरा जो एक रिसेंट वीडियो आया है, उसमें ईरान की जो मिसाइल्स हैं, वो फायर करने के लिए इसराइल की ओर फेस करके रेडी रखी गई हैं, ऐसा दिखाई पड़ रहा है। ये एक एक्चुअल वीडियो है, ना कि एक सिमुलेशन वीडियो। तो इससे ये स्पष्ट पता चल रहा है कि इसराइल कोई ना कोई हरकत ज़रूर करेगा। साथ ही में दूसरी खबर ये भी आ रही है कि Russia से कॉन्स्टेंटली I L seventy six जो कि Russia का एक कार्गो एयरक्राफ्ट है, जो वेपन्स ट्रांसफ़र करने के लिए यूज़ में आता है, उसकी गतिविधियाँ पिछले 24 से 48 घंटे से कॉन्स्टेंटली देखी जा रही हैं, ऑब्जर्व की जा रही हैं, ट्रेस की जा रही हैं, जिसमें वो वो कॉन्स्टेंटली ईरान में एंटर करता हुआ और रिटर्न होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो इसके चलते ये भी अनुमान लगाया जा रहा है कि Russia से भी बहुत ही बड़ी मात्रा में वेपन्स को सप्लाई किए जा रहे हैं। साथ ही में एक रूमर ऐसा भी चल रहा है, एक अफवाह ऐसी भी घूम रही है सोशल मीडिया के ऊपर, जिसके बारे में हमने कल भी एक्स के अकाउंट के ऊपर और साथ ही में अपने व्हाट्सएप चैनल पर भी शेयर किया था कि एक ऐसी अफवाह चल रही है, एक ऐसी खबर चल रही है कि ईरान ने Russia के पास से इस्कंदर बैलिस्टिक मिसाइल एक्वायर कर ली है। अब ये जो पर्टिकुलर इस्कंदर बैलिस्टिक मिसाइल है वो न्यूक्लियर कैपेबल है।
लेकिन ईरान अभी तक खुल के बाहर नहीं आया है कि उसके पास न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं या नहीं। तो ये संभावना है कंपैरेटिवली कम है, क्योंकि कोई भी मेजर न्यूज़ मीडिया आउटलेट या फिर किसी भी न्यूज़ एजेंसी ने या फिर किसी भी ईरानियन गवर्नमेंट ऑफिशियल ने बाहर आकर इसके बारे में कोई भी बात अभी तक नहीं की है। तो इसी के चलते ये पर्टिकुलर जो बात है जिसमें इसके अंदर बैलिस्टिक मिसाइल रशिया के पास से ईरान को मिली हो, ऐसी खबर चल रही है, उसकी हम लोग पुष्टि नहीं कर पा रहे हैं। तो take it with a pinch of salt, उसको ज़्यादा सीरियसली ना लें जब तक इसकी कोई भी पुष्टि किसी भी गवर्नमेंट ऑफिशियल के द्वारा ना की जाए। साथ ही में एक बहुत ही बड़ा और डेवलपमेंट भी देखा जा रहा है ईरान में ही, जहाँ पर वो एक डिफेंसिव स्टांस लेता हुआ भी दिखाई पड़ रहा है, जहाँ पर उसने रशिया के पास Murmansk नामक एक इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम पूरा एक्वायर किया है और ईरान ने पूरे देश में अलग अलग जगहों पर इसको इंस्टॉल किया है। अब ये particular Murmansk electronic warfare system क्या है? तो ये एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है जो लॉन्ग रेंज कम्युनिकेशंस को ब्लॉक करने के लिए, जैम करने के लिए उपयोग में लिया जाता है। हमारे घरों में, ऑफ़िस में आपने कई जगह पर देखा होगा, एक्सपीरियंस किया होगा कि सिग्नल जामर्स होते हैं, लेकिन उनकी जो रेंज होती है वो कुछ मीटर्स तक, कुछ फीट तक होती है। ये जो पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम है वो भी कुछ इसी प्रकार का है, लेकिन इसकी जो रेंजेस है वो कई किलोमीटर ज़्यादा बताई जा रही है। तो इसी प्रकार से ईरान डिफेंसिव अप्रोच भी ले रहा है। वहाँ पर ईरान के डिफेंस के लिए जो भी अरेंजमेंट्स करने हैं वो पूरी तरह से कर रहा है, क्योंकि हो सकता है कि शायद उसको पता हो कि अगर वो सिंगल मिसाइल या रॉकेट फायर करेगा इसराइल की ओर, और अगर गलती से वो इसराइल के किसी मुख्य जगह पर जाकर गिरा तो उसके बहुत ही घातक परिणाम ईरान के लिए होने वाले। तो उसी की तैयारी में ईरान भी बहुत सारी गतिविधियाँ कर रहा है, बहुत सारी एक्टिविटीज़ कर रहा है, बहुत सारी मूवमेंट्स कर रहा है अपने देश में, पूरे देश में, सिर्फ़ सदर्न बॉर्डर पर या वेस्टर्न बॉर्डर पर नहीं, बल्कि पूरे देश में बहुत सारी गतिविधियाँ कर रहा है। तो उसी के चलते हम लोग ये देख सकते हैं कि ईरान भी aggressive as well as defensive stance लेकर हाल में चल रहा है। कल रात से ये बातें चल रही थी कि ईरान कल रात को ही अटैक करेगा। साथ ही में इसराइल से भी ये खबर आई थी कि इसराइल ने अपने जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, जो उनको सपोर्ट करने के लिए रेडी हैं, उनको ऑलरेडी उन्होंने बोल दिया है, इसराइल ने बोल दिया है कि वे लोग रेडी रहे किसी भी प्रकार का प्रोजेक्टाइल, एरियल प्रोजेक्टाइल यानी कि मिसाइल या रॉकेट या ड्रोन वहाँ से गुजर सकता है, तो वे लोग तैयार रहें और उसको मार गिराएँ। तो इस प्रकार की तैयारियाँ भी वहाँ पर चल रही हैं। आने वाले समय में देखना होगा कि किस तरह से ये टेम्परेचर वेरी होता है, वहाँ का मिडल ईस्ट का जो टेम्परेचर है वो किस तरह से कम होता है या बहुत ही बढ़ जाता है।
जैसे कि हमने आपको बताया, यूएस भी अपनी पूरी तैयारी के साथ इस बार उतरा है मिडल ईस्ट में, चाहे वो मेडिटेरेनियन के साइड हो, चाहे वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज की साइड हो, यानी कि ईरान के ठीक नीचे, उसी के सामने ईरान भी बहुत ही बड़ी मात्रा में तैयारी करके बैठा हुआ है। इसराइल के नॉर्थ से हिजबुल्लाह अपनी तैयारियों के साथ बैठा है और वो कॉन्स्टेंटली इसराइल के ऊपर रॉकेट्स फायर कर रहा है। कल रात को भी इसराइल के नॉर्दर्न एरिया में अलग अलग सिटीज के ऊपर आयरन डोम सिस्टम वर्क करता हुआ दिखाई पड़ा था। तो इसी के चलते हिजबुल्लाह की एक्टिविटीज कांस्टेंट हैं, वो रुकी नहीं है, ये और भी बढ़ सकती हैं, ऐसा नसरल्लाह का, हसन नसरल्लाह का कहना है, क्योंकि हिजबुल्लाह आतंकी संगठन का लीडर है। तो आने वाले समय में देखना होगा कि किस तरफ ये परिस्थितियां जाती हैं। जैसे कि हमने आपको बताया, एक भी रॉकेट फायर होता है, मिसाइल फायर होती है, तो मिडल ईस्ट का जो पूरा माहौल है, वहां का जो पूरा वातावरण है, जो पूरा एटमोस्फियर है, वो सडनली स्पाइक हो जाएगा, बहुत ही गर्म हो जाएगा। लेकिन ये क्या वर्ल्ड वॉर का रूप ले सकता है? तो हमारे हिसाब से उसकी जो संभावना है वो काफी ही कम है, क्योंकि ईरान को सपोर्ट करने वाला रशिया, वहां पर रशिया यूक्रेन वॉर में ऑक्यूपाइड है, चाइना साउथ चाइना सी में ऑक्यूपाइड है, इंडिया न्यूट्रल रहेगा क्योंकि इंडिया के ईरान और इसराइल दोनों के साथ काफी ही अच्छे रिश्ते हैं, तो इंडिया हो सकता है कि न्यूट्रल रहे। रही बात इसराइल और यूएसए की, तो इसराइल के सपोर्ट में यूके ऑलरेडी उतर चुका है। यूके के जो मिलिट्री के कमांडर थे वो रिसेंटली विजिट कर चुके हैं इसराइल, तो यूके का सपोर्ट इसराइल को इजीली मिल जाएगा। दूसरी जो कंट्रीज हैं जो इसराइल के साथ खड़ी होंगी उनकी संख्या काफी ज्यादा है, तो हो सकता है कि ये फिर से एक वन साइडेड वॉर जैसा हो जाए, वन साइडेड बैटल जैसा हो जाए। लेकिन फिर भी हम लोगों को देखना होगा कि किस तरह से स्टेप्स लिए जाते हैं, not only militarily but also diplomatically. तो जैसे जैसे अपडेट्स आएंगी हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। आपको ये खबर कैसी लगी, आपको ये एनालिसिस कैसा लगा, ये हमें कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको क्या लगता है कि क्या वर्ल्ड वॉर थ्री इस पूरे मिडल ईस्ट के माहौल के चलते वहां से शुरू हो सकता है या नहीं, ये भी हमें कमेंट में जरूर बताएं। मिलेंगे अगली खबर में, तब तक के लिए जय हिंद, हर हर महादेव।